हरे कृष्णा। लोग कभी-कभी प्रश्न पूछते हैं, क्या राम राम करने से, कृष्ण कृष्ण करने से, नाम जप करने से क्या भगवान तुमको खिलाएगा? अरे कुछ प्रैक्टिकल करो, कुछ काम करो। हाँ, बहुत अच्छी बात है, वैसे हमको तो अपना कर्तव्य करना ही चाहिए, लेकिन ये भी सही है कि अगर कोई व्यक्ति अगर नाम जप करता है उसको भी भगवान खिलाते हैं। तो ऐसा एक स्टोरी हम आज बताने जा रहे हैं। देखिए, पहला चीज़ है कि एक बच्चा माँ के पेट में होता है, वो कोई काम नहीं करता है, ना ही उसके पिताजी उसको देने के लिए कुछ जाते हैं। बराबर भगवान ऐसा सिस्टम बना के रखा है जिसके वजह से वो अंदर रह के भी खाता है, पीता है, सब कुछ करता है। जैसे ही बच्चा पैदा हो जाता है तो उसको खिलाने के लिए माँ के स्तन में दूध रखा जाता है। कोर्स उसने हम ना पिताजी ने ना मम्मी ने किसी ने नहीं रखा। तो ऐसा ही एक व्यक्ति था, एक भक्त था। सुबह सुबह हमारे भक्त लोग उठ जाते हैं और हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, इस तरह से जप करना शुरू करते हैं। तो एक व्यक्ति साधु व्यक्ति थे, तो उठ के अपना सीताराम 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 जप करना शुरू कर दिया। तो उसको देख के दूसरा एक भक्त था, वो बड़ा परेशान हो गया। वो बोलने लगा कि सुबह सुबह ये भक्त करते सीताराम और इनकी सीताराम ने कर दी हमारे नींद हराम। एक महाराज जी बता रहे थे, इस प्रकार से अगर तुम नाम जप करते रहोगे तो हमारा नींद खराब हो रहा है, बंद करो ये सब। तो तुरंत महाराज जी बोलने लगे कि अरे भाई, भगवान का नाम लेना चाहिए, हैं? तो भगवान के नाम में इतना ये क्यों, आप भी नाम लो। तो बोलते हैं कि क्या मिलेगा ये भगवान को, तुम्हारा भगवान क्या हमको खिलाएगा क्या? बोले आप पूरे दुनिया को खिलाता है, माँ के पेट के अंदर खिलाता है, बाहर खिलाता है, हर जगह खिलाता है। बोले मैं नहीं मानता ये सब चीज आपने जो बोला। बोले कि क्यों नहीं मानते? बोले कि मैं अपना काम करता हूँ तब जाके खाता हूँ, मैं अगर नहीं खाऊंगा तो तुम्हारा भगवान क्या मेरे को जबरदस्ती खिला सकता है क्या? और ये भी एकदम मूड में थे वो भक्त, और उन्होंने तुरंत बोल दिया, हाँ क्यों नहीं खिलाएंगे, भगवान को अगर बराबर नाम लेंगे तो मार मार के खिलाएंगे। तो तुरंत नहीं क्या वो व्यक्ति ने बोला कि अच्छा ठीक है, मैं कल नहीं क्या पूरा दिन मैं खाऊंगा नहीं, अगर आपके भगवान ने अगर मेरे को जबरदस्ती खिला दिया तो मैं मान जाऊंगा कि आपके भगवान हैं। साधु थे, उन्होंने भी हे प्रभु, प्रभु का नाम लेके बोल दिया, हाँ शर्त मंजूर है, लेकिन अगर आपको भगवान ने अगर जबरदस्ती खिलाया तो आपको रेगुलरली नहीं कि हमारे साथ नाम जप करना होगा। तो व्यक्ति बोला आपके साथ नहीं, मैं आपके साथ ही रहूंगा, सन्यासी बन जाऊंगा, और अगर नहीं हुआ तो तुम्हारा खैर नहीं, याद रखना। तो बोले कि ठीक है। ये जो व्यक्ति है इन्होंने सोचा कि मैं क्या करूं, उन्होंने प्लानिंग किया कि वो जंगल चले गए, घोन घोर जंगल के अंदर एक बरगद का पेड़ था, उसके ऊपर चढ़ गए और बोलने लगे कि आज देखता हूँ यहाँ पे बैठा रहूंगा, पूरा पूरा दिन खाऊंगा नहीं, कैसे मेरे को भगवान जबरदस्ती खिलाता है। तब तक ऐसा हुआ कि वो प्रभु जी जो महाराज जी थे उन्होंने बोला कि हे प्रभु, आपके भरोसे मैंने बोल दिया, लाज रखना, <laughs> वरना तो गया काम से। अब ऐसा हुआ कि वो जंगल में बैठा ही था, अचानक दोपहर को कुछ बंजारी लोग, कुछ रास्ते में जाने वाले लोग, वो आके पहुंच गए। बोले कि ये बहुत अच्छा जगह दिख रहा है, यहीं पे कुकिंग करना शुरू करते हैं। उसी पेड़ के नीचे ही नहीं क्या उन्होंने अपना पूरी कचौरी, इधर राइस, दाल, खीर सब बनाने लगे। ये देख के ये जो व्यक्ति था वो सोचने लगा, हो ना हो वो महाराज जी का बातें थोड़ा बहुत तो सच हो ही रही है, लेकिन मैं खाऊंगा ही नहीं, देखता हूँ कौन मेरे को जबरदस्ती खिला देगा। तुरंत उसी समय कुछ समय के बाद जब सब पकवान रेडी हो गए, तब तक एक व्यक्ति जोर जोर से चिल्ला के बोलने लगा, अरे डाकू आ गए, डाकू आ गए, डाकू आ गए, भागो भागो। तो जो भी कुकिंग था सब कुछ छोड़ छाड़ के अपना सामान लेके बंजारे लोग भाग गए। अब इनके डाकू लोग जैसे आके वहां पहुंचे तो वहां देखा कि अरे सब पकवान बना के रेडी है, हमको भूख लगी है, चलो खाओ आराम से, किसी ने हमारे लिए बना के गया है। तो सरदार बोलते हैं, अरे नहीं, किसी ने इसमें जहर मिलाया होगा, चेक करो अच्छे से। अरे ये जंगल में कौन आएगा जहर मिलाने के लिए? अगर जंगल में आके कोई अगर खाना बना सकता है तो जहर क्यों नहीं मिला सकता? और वो जहर मिलाने वाला आसपास कहीं पे होगा, देखो ढूंढो। तो एक व्यक्ति ने बोला कि अगर मैं देखूंगा तो उसका टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। एक व्यक्ति ने बोला कि गोली से उड़ा दूंगा। बेचारा ऊपर था, सब सुन ही रहा था, बोले कि अगर मैं पकड़ा गया तो मेरे को ये तो मार देंगे। तो ऊपर से कांपने लगा, कांपने लगा तो पेड़ हिलने लगे। तो देखा एक इधर ही बैठा है, चल उतर उतर। अब नहीं क्या वो बेचारे को जबरदस्ती उतारे, बोले कि मेरे को जो करना है करो, मैं आपके सब सामान उठाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरे को खाने के लिए मत बोलना। तो बोला कि इसी ने ही जहर मिलाया होगा, तो खाने के लिए क्यों मना कर रहा है? अरे भाई आज मैं नहीं खाऊंगा, आज मेरा व्रत, तेरा व्रत। डंडा पकड़ के दो चार मारे, उसको पकड़ के जबरदस्ती खीर पूरी खिलाया, राइस खिलाया, हलवा खिलाया, सब खिलाया उसको जबरदस्ती। और नहीं क्या वेट किए आधा घंटा, मरा ही नहीं। अरे तू मर नहीं रहा है? अरे कैसे मरूं, इसमें जहर है ही नहीं। तो बोले तू खाया क्यों नहीं? अरे मैं इसलिए नहीं खाया। फिर अपना पूरा स्टोरी बताया कि ऐसा ऐसा था और मैंने ऐसे प्रण किया था कि आज खाऊंगा नहीं, लेकिन भगवान ने तो मेरे जबरदस्ती खिला दिया। ये सुन के डाकू लोग थे उनका भी हृदय परिवर्तन हो गया कि सच में भगवान है, हमको भी ये काम नहीं करना चाहिए। और वो व्यक्ति जो था आगे महाराज जी के पास आए, दंडवत प्रणाम किए और बोले कि आज से मैं आपके ही शिष्य हूँ महाराज। तो फिर नहीं के आगे चल के वही व्यक्ति नहीं के मलुक पीठ के मलुक दास जी महाराज बनते हैं, जो प्रसिद्ध हैं। उनके ही वंश में आज बहुत प्रसिद्ध राजेंद्र महाराज भी हैं, जो बहुत सुंदर कथा करते हैं। तो इस तरह से भगवान का नाम लेने से भगवान खिलाते हैं, ये प्रूव होता है ये स्टोरी से। इसलिए सब लोग नाम जप करिए, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। जय श्री राम।